मुख्यमंत्री त्रिवेंदर सिंग रावत आज चमूली जिले की दुर्मी घाटी पहुंचे त्रिवेंदर सिंग रावत पहले मुख्यमंत्री हैं जो इस दुर्गम स्थल पर पहुंचे हैं दसॉले ब्लॉक में स्थित दुर्मी घाटी में दुर्मी ताल सत्तर के दशक में पर्यटन की दृष्टी से विश्व प्रसिद्ध था मुख्यमंत्री त्रिबेंदर सिंग रावत से स्थानिय लोगों ने इस घाटी को पुन है विश्व पटल पर स्थापित करने की अपील की मुख्यमंत्री ने गंभीरता दिखाते हुए गैर सैन में दुर्मी ताल की जीनो धार की घोषना करते हुए 25 लाख रुपे की टोकन मनी जारी की मुख्यमंत्री ने दुर्मी निजमुला घाटी में एक प्राथमिक स्वास्ते केंद्र खोलने और बदरीनात विधान सभाक्षेतर के विकास के लिए बुनियादी सुविधाओं संबंधी लगभग एक दरजन घोषनाएं की उन्होंने कहा के राज्य सरकार पहाड की महिलाओं की आजीवी का सुधारने के लिए योजना बना रही है आगामी बजट में इसके लिए धनराशी की घोषना की जाएगी दरसल दुर्मी घाटी में 14 ग्राम पंचायते शामिल है घाटी की जनसंख्या लगभग 8000 है विकास और बुनियादी सुविधाओं की दृष्टी से इस घाटी में अभी बहुत कुछ होना बाकी है यहां की जनता पिछले कई वर्षों से सन 1970 की बाढ़ में ख्षति ग्रस्त हुए दुर्मी ताल के जीनोधा की मांग कर रही थी इसके बाद मुख्यमंत्री चमूली जिला मुख्याले गोपेश्वर महचे मुख्यमंत्री ने कलेक्टरेट सभागार में जिलास्तरी अधिकारियों के साथ विकासकारियों की समिक्षा की उन्होंने जिला योजिना के तहट जिले में 85 प्रतिशत धनराशी व्याय करने पर संतोश जताया इस दोरान उन्होंने पहाड़ी संगरहालय जिला प्रशासन द्वारा संचालेत नहिशुलक प्रेणा कोचिक सेंटर का भी निरिक्षन किया मुख्यमंत्री ने पत्रकारों से बाचीत में बताया कि चमूली जिले के लिए 43 पुलों के स्विक्रती की गई है उन्होंने बताया कि प्रदेश में 127 पुलों में से एक तेहाई पुल चमूली जिले में बन रहे हैं इससे दूर दराज के गाउं की कनेक्टिविटी बढ़ेगी उन्होंने कहा कि सरकार प्रदेश की दूरस्त और सीमा तक शेत्रों में विकासकारियों को बढ़ावा दे रही है मैं दूर्मी गया था जहां दूर्मी ताल था कदी अब तो दूर्मी कहना ज़्यादा हो चीपोगा तो चेत्र में मैंने एक प्राथमिक स्वास्ते के दर इसके लिए मैंने वहाँ पर भुसना की है उसके लाव कई सब्कों के लिए वांतर और जिले के लिए गुषना की है मेरी कोशिस रहती है कि जो हमारे दूरस छेत्रों है प्रदेश के उन छेत्रों में जाए जाता है आज मुझे बहुत खुशी है कि जहां मेरी बहुत दिन से इच्छा थी उल्गाउंतर में पहुता हूँ आज यहां पर जिला योजना की भी संच्छा थी और अभी तक लगभग 85% यहां पर कर दिया गया है मुझे लगता कि भी हमारे पास जो धाई मेहना से से भी यहां पर 100% यह हमारा हो जाएगा